तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि लॉन्ग हाईवे राइडिंग करने के लिए एडवेंचर टूरर बाइक्स ही बेस्ट क्यों हैं। अगर आपको बाइक्स पे घूमना पसंद है, लॉन्ग राइड्स करना पसंद है, तो आज के टाइम पे एडवेंचर टूरर बाइक सबसे बेस्ट क्यों है। और साथ ही इस वीडियो में मैं आपको top seven best budget friendly adventure tourer bikes के बारे में भी बताऊंगा, जो मार्केट में करंटली सबसे best value for money bikes हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एडवेंचर टूरर बाइक्स के बारे में कि ये बाइक्स लॉन्ग हाईवे राइडिंग करने के लिए और आपके अंदर का जो राइडर है उसके लिए एडवेंचर टूरर बाइक्स ही बेस्ट क्यों है। तो देखो यार, सबसे पहला पॉइंट तो है ground clearance. Adventure tourer bikes का ग्राउंड क्लियरेंस काफी ज्यादा अच्छा होता है और आप लॉन्ग राइड्स करते हो तो काफी जगह पे आपको रोड्स उतने अच्छे नहीं मिलेंगे और आपकी बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस अच्छा है तो वहां से आपकी बाइक बड़े आराम से निकल जाएगी। एडवेंचर टूरर बाइक्स का ग्राउंड क्लियरेंस काफी अच्छा होता है। और दूसरा पॉइंट ये है कि इन बाइक्स की ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटी काफी ज्यादा अच्छी होती है। अगर आपके पास एक एडवेंचर टूरर टाइप की बाइक है तो उस बाइक के साथ आप बड़े आराम से ऑफ रोडिंग भी कर सकते हो। और तीसरा पॉइंट ये है कि इन बाइक्स की टूरिंग कैपेबिलिटी भी काफी ज्यादा अच्छी होती है। एडवेंचर टूरर बाइक्स के साथ आप लॉन्ग हाईवे राइडिंग भी कर सकते हो, ऑफ रोडिंग भी कर सकते हो। इन बाइक्स को आप कहीं भी लेके जा सकते हो। अगर आप एक एडवेंचर टूरर टाइप की बाइक ओवन करते हो तो उस बाइक के साथ आप लॉन्ग राइडिंग भी कर सकते हो, ऑफ रोडिंग भी कर सकते हो और डेली कम्यूट करने के लिए भी ये बाइक्स कंफर्टेबल होती हैं। और फोर्थ सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि इन बाइक का लॉन्ग ट्रैवल सस्पेंशन काफ़ी अच्छा होता है और इसकी वजह से ये बाइक्स खराब रास्तों पे बड़े आराम से निकल जाती हैं। सो ये सभी ऐसे पॉइंट्स हैं जिनकी वजह से एडवेंचर टूरर बाइक्स आज के टाइम पे लॉन्ग हाईवे राइडिंग करने के लिए और कहीं भी घूमने जाने के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन रहती है। और अब हम बात करते हैं उन top seven best adventure tourer bikes जो अभी मार्केट में सबसे बेस्ट वैल्यू फॉर मनी है। तो सेवन्थ बाइक के बारे में बात करते हैं जो है हीरो की एक्सपल्स 200। एक्सपल्स 200 के अंदर आपको दो वेरिएंट्स मिलेंगे, जिसके अंदर एक्सपल्स 200 2V है और एक्सपल्स 200 4V है। एक्सपल्स 200 4V recently market में लॉन्च हुई है, जिसके अंदर टू वाल्व्स की जगह पे फोर वाल्व्स हैं और उस बाइक की मैक्सिमम पावर और टॉर्क आउटपुट भी थोड़ी ज़्यादा अच्छी है। एक्सपल्स 200 की लॉन्ग हाईवे राइडिंग कैपेबिलिटी भी काफ़ी अच्छी है और इस बाइक की ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटी भी काफ़ी अच्छी है। बाइक के अंदर स्पोक व्हील्स हैं और फ्रंट ट्रैवल सस्पेंशन बाइक का काफ़ी अच्छा है। साथ ही बाइक के अंदर Bluetooth connectivity, turn by turn navigation system feature भी है, जो इस सेगमेंट में आपको और किसी भी बाइक में नहीं मिलेगा। बाइक में एलईडी हेडलाइट है, फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल है, एलईडी टेल लाइट है और बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस काफी ज्यादा अच्छा है। प्राइस के बारे में बात करें तो इस बाइक का एक्स शोरूम प्राइस है one lakh twenty seven thousand three hundred, जिसका ओनर प्राइस है वन लाख फिफ्टी टू थाउजेंड। लेकिन बाइक का जो फोर वी वाला वेरिएंट है उसका एक्स शोरूम प्राइस है वन लाख थर्टी एट थाउजेंड और उसका ओनर प्राइस आपको वन लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड के आसपास देखने को मिलेगा। तो बाइक के अंदर दो वेरिएंट्स हैं, आप इनमें से कोई भी चूज कर सकते हो। बाइक में one ninety nine point six CC का ऑयल कूल्ड इंजन है, जिसकी पावर है eighteen point zero eight P S, torque है sixteen point four five newton metre. लेकिन जो बाइक का फोर वी वाला वेरिएंट है उसकी मैक्सिमम पावर है 19 PS। Bike का ग्राउंड क्लियरेंस है 220 mm, जो सेगमेंट के अकॉर्डिंग काफी ज्यादा अच्छा है। और बाइक की सीट हाइट है 823 mm और वेट है 157 kg। So currently Indian two wheeler market में दो लाख रुपए के अंदर अगर आपको कोई भी एडवेंचर टूरर टाइप की बाइक लेनी है तो फिर आप हीरो की एक्सपल्स 200 को कंसीडर कर सकते हो। नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करते हैं जो है होंडा की C B two hundred X। Honda की C B two hundred भी काफी अच्छी एडवेंचर टूरर टाइप की बाइक है और इस बाइक को भी आप दो लाख रुपए के अंदर परचेज कर सकते हो, क्योंकि बाइक का एक ही स्टैंडर्ड वेरिएंट है जिसका एक्स शोरूम प्राइस है वन लाख फोर्टी नाइन थाउजेंड और इस बाइक का ऑन रोड प्राइस आपको वन लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास देखने को मिलेगा। इस बाइक की भी लॉन्ग हाईवे राइडिंग कैपेबिलिटी काफी अच्छी है। साथ ही इस बाइक के साथ भी आप थोड़ी बहुत ऑफ रोडिंग बड़े आराम से कर सकते हो, लेकिन इस बाइक के अंदर स्पोक व्हील्स नहीं है, बाइक में अलॉय व्हील्स हैं और काफी अच्छे सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर्स हैं। लेकिन इस बाइक के अंदर भी फ्रंट ट्रेवल सस्पेंशन काफी अच्छा है और साथ ही बाइक की सबसे बड़ी यूएसपी है upside down front forks. Bike के अंदर ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप भी दिया गया है, जिसके अंदर एलईडी इंडिकेटर्स हैं, एलईडी हेडलाइट है, फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल है और एलईडी टेल लाइट है। बाइक के अंदर स्प्लिट सीट्स हैं, स्प्लिट टाइप के ग्रैब रेल्स हैं। बाइक के ओवरऑल लुक्स, डिजाइन और स्टाइल भी काफी अच्छे हैं और इस बाइक का भी ग्राउंड क्लियरेंस काफी अच्छा है जो है 167 mm का और बाइक का वेट है 147 kg, सीट हाइट है 810 mm। ये बाइक हॉर्नेट 2.0 के साथ ही इंजन शेयर करती है। सो बाइक में 184.4 सीसी का एयर कूल्ड इंजन है जिसकी पावर है 17.2 PS और टॉर्क है 16.1 newton metre with 5 speed transmission. So दो लाख रुपए के अंदर होंडा की C B two hundred X भी एक काफी अच्छी एडवेंचर टूरर टाइप की मशीन है जिसके अंदर आपको फीचर्स काफी अच्छे मिल जाएंगे, लेकिन बाइक की परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा अच्छी नहीं है। सो दो लाख रुपए में आपके पास दो ही ऑप्शन है, होंडा की C B two hundred X और हीरो की एक्सपल्स टू हंड्रेड और two hundred four V. Fifth number पे है रॉयल एनफील्ड की स्क्रैम four double one. Royal Enfield ने स्क्रैम फोर डबल वन को 2022 में ही मार्केट में लॉन्च किया है और इस बाइक के अंदर काफी सारे वेरिएंट्स हैं जिनका एक्स शोरूम प्राइस दो लाख तीन हजार रुपए से लेके दो लाख नौ हजार रुपए तक है और बाइक का ऑन रोड प्राइस आपको दो लाख चालीस हजार रुपए से लेके दो लाख पचास हजार रुपए के आसपास देखने को मिलेगा। इस बाइक के भी ओवरऑल लुक्स, डिजाइन और स्टाइल काफी अच्छे हैं और इस बाइक की भी लॉन्ग हाईवे राइडिंग कैपेबिलिटी काफी अच्छी है। इस बाइक के साथ आप थोड़ी बहुत ऑफ रोडिंग कर सकते हो और इस बाइक का भी फ्रंट ट्रेवल सस्पेंशन काफी अच्छा है और साथ ही बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी भी काफी अच्छी है जो है 15 लीटर्स की और बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस है 200 mm का। सो सेगमेंट के अकॉर्डिंग इस बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस काफी अच्छा है और बाइक का वेट है 185 kg, सीट हाइट है 795 mm। सो ये बाइक शॉर्ट राइडर्स के लिए काफी कंफर्टेबल रहेगी क्योंकि इस बाइक की सीट हाइट बहुत ज्यादा नहीं है। बाइक के अंदर 411 सीसी का single cylinder air cooled engine है जिसकी पावर है 24.31 PS, टॉर्क है 32 newton metre with 5 speed transmission. Segment के अकॉर्डिंग इस बाइक की परफॉर्मेंस काफी अच्छी है, बाइक की पावर काफी अच्छी है, बाइक का टॉर्क काफी अच्छा है और इस बाइक के अंदर आपको सभी वेरिएंट्स के अंदर स्पोक व्हील्स मिलेंगे और बाइक के अंदर टायर्स भी काफी अच्छे हैं। इस बाइक का डिजाइन काफी हद तक रॉयल एनफील्ड की हिमालयन से ही इंस्पायर्ड है, लेकिन ये बाइक शॉर्ट राइडर्स के लिए काफी कंफर्टेबल रहती है। अगर आपको थोड़ी बहुत ऑफ रोडिंग करनी है और लॉन्ग हाईवे राइडिंग ज्यादा करनी है तो फिर आप इस बाइक के साथ भी जा सकते हो, जो आपको दो लाख पचास हजार रुपए के आसपास मिल जाएगी। अब बात करते हैं फोर्थ बाइक के बारे में जो है येज़दी एडवेंचर। येज़दी की एडवेंचर भी काफी अच्छी एडवेंचर टूरर टाइप की मशीन है क्योंकि ये बाइक एक प्योर एडवेंचर टूरर टाइप की मशीन है जिसका एक्स शोरूम प्राइस दो लाख तेरह हजार रुपए से लेके दो लाख पंद्रह हजार रुपए तक है और इस बाइक का ऑन रोड प्राइस आपको दो लाख पचास हजार रुपए के आसपास देखने को मिलेगा। इस बाइक की भी लॉन्ग हाईवे राइडिंग कैपेबिलिटी काफी अच्छी है और इस बाइक के साथ आप बड़े आराम से ऑफ रोडिंग कर सकते हो। बाइक के अंदर स्पोक व्हील्स हैं, काफी अच्छे टायर्स हैं, बाइक का फ्रंट ट्रेवल सस्पेंशन काफी ज्यादा अच्छा है और बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस है 220 mm का, जो सेगमेंट के अकॉर्डिंग काफी अच्छा है। और बाइक का वेट है 188 kg, सीट हाइट है 815 mm। ये बाइक शॉर्ट राइडर्स के लिए तो उतनी कंफर्टेबल नहीं रहेगी, लेकिन बाइक के ओवरऑल परफॉर्मेंस काफी डिसेंट है। बाइक में 334 सीसी का single cylinder liquid cooled DOHC engine है और इस बाइक का बेस्ट पार्ट ये भी है कि इसके अंदर सिक्स स्पीड गियर बॉक्स है। बाइक की पावर है 30 PS, टॉर्क है 30 newton metre with six speed transmission. So इस बाइक की हाईवे पे स्टेबिलिटी भी काफी अच्छी है। हाईवे पे इस बाइक की क्रूजिंग स्पीड भी काफी अच्छी है क्योंकि इस बाइक के अंदर सिक्स स्पीड गियर बॉक्स है और बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 15.5 लीटर्स की। सो अगर आपको एक ऐसी बाइक लेनी है जिसके साथ आप ऑफ रोडिंग भी बड़े आराम से कर सको, लॉन्ग हाईवे राइडिंग भी कर सको और डेली कम्यूट भी कर सको, तो फिर आप येजदी के एडवेंचर के साथ भी जा सकते हो। बाइक में नाइन्टी अपॉन नाइन्टी सेक्शन का फ्रंट टायर है जो कि 21 इंच का व्हील है और 130 अपॉन 80 सेक्शन का रियर टायर है जो कि 17 इंच का व्हील है। बाइक के अंदर स्प्लिट टाइप की सीट्स हैं और ये बाइक इंडियन टू व्हीलर मार्केट में रॉयल एनफील्ड की हिमालयन के साथ कम्पीट करती है। थर्ड नंबर पे है रॉयल एनफील्ड की हिमालयन। रॉयल एनफील्ड हिमालयन एक प्योर एडवेंचर टूरर टाइप की बाइक है जिसको आप कहीं भी लेके जा सकते हो। ये बाइक लद्दाख ले जाने के लिए, स्पीति ले जाने के लिए या कोई भी ऑफ रोडिंग वाली कंडीशन में ले जाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। बाइक के काफ़ी सारे वेरिएंट्स हैं जिनका एक्स शोरूम प्राइस दो लाख सोलह हज़ार रुपये से लेके two lakh twenty four thousand तक है और इस बाइक का ऑन रोड प्राइस आपको टू लाख सेवेंटी थाउजेंड के आसपास देखने को मिलेगा। बाइक का फ्रंट ट्रेवल सस्पेंशन काफ़ी अच्छा है, बाइक के अंदर स्पोक व्हील्स हैं, काफ़ी अच्छे टायर्स हैं, स्प्लिट टाइप की सीट्स हैं, फ्रंट में काफ़ी अच्छी लार्ज विंड स्क्रीन है जो विंड ब्लास्ट से काफ़ी अच्छा प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करती है। बाइक में 411 सीसी का एयर कूल्ड SOHC इंजन है जिसकी पावर है 24.31 PS, टॉर्क है 32 newton metre with five speed transmission. So इस बाइक के अंदर बस कमी ये है कि इसके अंदर सिक्स गियर नहीं है, लेकिन बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 15 लीटर्स की और साथ ही बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस भी काफी अच्छा है जो है 220 mm का और बाइक का वेट है 199 kg, सीट हाइट है 800 mm। बाइक में फ्रंट और रियर में डिस्क ब्रेक है। सो अगर आपको एक प्योर एडवेंचर टूरर टाइप की मशीन लेनी है जिसके साथ आप डेली कम्यूट भी कर सको, लॉन्ग हाईवे राइडिंग भी कर सको और ऑफ रोडिंग भी कर सको, तो फिर आप रॉयल एनफील्ड की हिमालयन के साथ भी जा सकते हो। सेकंड नंबर पे है KTM Adventure 250। KTM के एडवेंचर 250 भी काफी अच्छी एडवेंचर टूरर टाइप की मशीन है और इस बाइक का एक ही स्टैंडर्ड वेरिएंट है जिसका एक्स शोरूम प्राइस है टू लाख फोर्टी फोर थाउजेंड और बाइक का ऑन रोड प्राइस आपको देखने को मिलेगा टू लाख एट्टी फाइव थाउजेंड के आसपास। बाइक के लुक्स, डिजाइन और स्टाइल काफी अच्छे हैं। ऑल एलईडी लाइट्स का सेटअप दिया गया है, फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल है, एलईडी टेल लाइट है, फ्रंट में काफी अच्छी विंड स्क्रीन है जो विंड ब्लास्ट से काफी अच्छा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। बाइक का डिजाइन और स्टाइल काफी हद तक एडवेंचर 390 के जैसा ही है, लेकिन एडवेंचर 390 का प्राइस 4 लाख रुपए के आसपास है और इस बाइक को आप 3 लाख रुपए के आसपास परचेज कर सकते हो। इस बाइक की भी लॉन्ग हाईवे राइडिंग कैपेबिलिटी काफी अच्छी है। इस बाइक के साथ भी आप ऑफ रोडिंग बड़े आराम से कर सकते हो। बाइक के अंदर काफी अच्छे टायर्स हैं और काफी अच्छे एलो व्हील्स हैं। बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस भी काफी अच्छा है जो है 200 mm का और बाइक का वेट है 177 केजी और सीट हाइट है 855 mm। बाइक ड्यूक 250।
के साथ इंजन शेयर करती है, जो कि 248.8 सीसी का लिक्विड कूल्ड DOHC engine है, जिसकी पावर है 30 PS, टॉर्क है 24 newton metre with six speed transmission. Segment के अकॉर्डिंग बाइक की ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और सिक्स गियर होने की वजह से बाइक की हाईवे पे क्रूजिंग स्पीड भी काफ़ी अच्छी है और बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 14.5 लीटर्स की। फ्रंट और रियर में डिस्क ब्रेक है, जिसके साथ में स्टैंडर्ड डुअल चैनल एबीएस है और बाइक के अंदर काफ़ी अच्छे सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर्स हैं, जो कि ब्लॉक पैटर्न टाइप के टायर्स हैं। सो KTM के एडवेंचर 250 भी आप परचेज कर सकते हो अगर आपका बजट तीन लाख रुपए के आसपास है। ये बाइक भी ऑफ रोडिंग करने के लिए, डेली कम्यूट करने के लिए और लॉन्ग हाईवे राइड करने के लिए one of the best machine है। अब बात करते हैं इस लिस्ट की फर्स्ट बाइक के बारे में, जो है सुजुकी की V Strom S X two fifty. Suzuki की V Strom S X two fifty currently Indian two wheeler market में one of the best value for money bike है और ये बाइक भी एक प्योर एडवेंचर टूरर टाइप की मशीन है, जो जिक्सर 250 के साथ इंजन शेयर करती है। इस बाइक का भी ट्रैवल सस्पेंशन काफी अच्छा है, बाइक की लॉन्ग हाईवे राइडिंग कैपेबिलिटी भी काफी अच्छी है, ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटी भी काफी अच्छी है और बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस है 205 mm का और वेट है 167 केजी। बाइक के अंदर काफी अच्छी एलईडी हेडलाइट है, फ्रंट में काफी अच्छी लार्ज विंड स्क्रीन है, डबल बैरल एग्जॉस्ट सिस्टम है, बाइक के अंदर अलॉय व्हील्स हैं और काफी अच्छे सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर्स हैं। 249 सीसी का ऑयल कूल्ड SOHC engine है, जिसकी पावर है 26.5 PS, टॉर्क है 22 newton metre with 5 speed transmission और बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 12 लीटर्स की। बाइक के अंदर फ्रंट और रियर में डिस्क ब्रेक है, जिसके साथ में डुअल चैनल एबीएस स्टैंडर्ड है। बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस काफी अच्छा है, ट्रेवल सस्पेंशन काफी अच्छा है, स्प्लिट टाइप की सीट्स हैं। इस बाइक को भी आप कहीं भी लेके जा सकते हो। बाइक का एक ही स्टैंडर्ड वेरिएंट है, जिसका एक्स शोरूम प्राइस है टू लैख ट्वेल्व थाउजेंड और ऑन रोड प्राइस आपको देखने को मिलेगा टू लैख फिफ्टी थाउजेंड के आसपास। सो सुजुकी की V Strom S X two fifty currently Indian two wheeler market में सबसे best budget friendly adventure tourer type की मशीन है, जिसकी परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी है, जिसके अंदर फीचर्स भी काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं और इस बाइक की लॉन्ग हाईवे राइडिंग कैपेबिलिटी और ऑफ रोडिंग कैपेबिलिटी भी काफ़ी अच्छी है। सो दोस्तों, ये थी top seven best adventure tourer type की बाइक्स, जिनको आप इंडियन टू व्हीलर मार्केट में वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से लेके तीन लाख रुपए तक परचेज कर सकते हो। लेकिन आपको इन सब बाइक्स में से कौन सी बाइक बेस्ट लगती है, ये आप comment बॉक्स में जरूर बताना। तो इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर कुछ भी इस वीडियो में आपको अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कर देना। चैनल को Subscribe नहीं कर रखा है तो Subscribe कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.